Hello friends, welcome to online study bites. मैं हूं Pratiksha Acharya. UPTET 2019 के रिज़ल्ट का वेट कर रहे अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर आ चुकी है कि यूपी टेट का जो रिज़ल्ट है वो 7 फरवरी 2020 यानी कि आज घोषित होने वाला है। दोपहर बाद से आप इस रिज़ल्ट को देख पाएंगे और आप जान पाएंगे आपके मार्क्स कितने हैं और आपने अंदाज़ा आंसर की को देखते हुए लगा लिया होगा, फिर भी कंफर्मेशन नहीं है तो उसके लिए रिज़ल्ट देखना बहुत ज़रूरी होता है कि एक्चुअल में आपके मार्क्स कितने बने हैं। तो आप आज दोपहर बाद अपना रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। ये एक विज्ञप्ति जारी कर दी गई है उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 परिणाम को लेकर और ये शासनादेश जारी किया गया है और आप इसे देख सकते हैं, किसी भी न्यूज़पेपर में आपको ये विज्ञप्ति आज के पेपर में मिल जाएगी। तो 8/1/2020 को आयोजित उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा का परीक्षाफल दिनांक 6 फरवरी 2020 को घोषित कर दिया गया है और उक्त परीक्षा परिणाम का अवलोकन 7/2/2020 के अपराह्न से निर्धारित website U P D L Ed dot G O V dot in के माध्यम से कर सकते हैं। तो घोषित परिणाम हो चुका है, जिसमें आप लोगों को बता दिया गया है कितने लोगों ने पंजीकृत किया था, कितने लोगों ने परीक्षा दी और कितने जो अभ्यर्थी हैं वो पास हुए हैं। तो काफ़ी बड़ी संख्या में पंजीकृत हुए थे और सम्मिलित भी बहुत बड़ी संख्या में अभ्यर्थी हुए थे, लेकिन उत्तीर्ण संख्या जो है वो बहुत ही कम है सम्मिलित अभ्यर्थियों के मुकाबले। बहुत ही ज़्यादा परसेंट का फ़र्क आया है कि जो बच्चे पास हुए हैं वो बहुत ही कम बच्चे पास हुए हैं। तो आप खुद देख सकते हैं प्राथमिक स्तर पर जो सम्मिलित बच्चे थे उनकी संख्या थी नौ लाख नब्बे हज़ार चार सात सौ चौवालीस और जो उत्तीर्ण संख्या है वो आप देख सकते हैं सिर्फ दो लाख के करीब है, दो लाख चौरानवे हज़ार छः सौ पैंतीस है। तो सात लाख का करीब अंतर अंतर आ रहा है, साढ़े छः लाख का करीब अंतर आ रहा है। तो आप खुद देख सकते हैं कितनी बड़ी संख्या में अभ्यर्थी फेल हुए हैं और कितने कम संख्या में अभ्यर्थी उत्तीर्ण हुए हैं। ऐसे ही उच्च प्राथमिक स्तर की बात करें तो जिन अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी थी उनकी संख्या थी पाँच लाख तेईस हज़ार नौ सौ बहत्तर और सिर्फ पास हुए अभ्यर्थी आप देख सकते हैं कितना बड़ा डिफरेंस है, सिर्फ साठ हज़ार बच्चे पास हुए हैं पाँच लाख बच्चों में से। तो बहुत बड़ा डिफरेंस है और बहुत अंतर आया है। हर बार जो बच्चे पास होने की संख्या है वो गिरती ही जा रही है यूपी टेट की। जिन्होंने सी टेट भी पास किया है वह भी यूपी टेट में सफल नहीं हो पाए हैं। तो जो लोग सफल हुए हैं तो वो अपने आप को बहुत ज़्यादा लकी माने और उन्होंने बहुत मेहनत की है, बिल्कुल साफ दिख रहा है जो लोग सफल हुए हैं। अगर उनके मार्क्स कम भी हैं तो ये ना सोचें कि कम मार्क्स हैं, सफल होना भी बहुत बड़ी बात है। तो सबके लिए आगे के भविष्य के लिए उनको ऑल द बेस्ट. इसी तरह से मेहनत करते रहें कि उन्हें सफलता का जो संख्या है उसी में उनका रोल नंबर हमेशा उनको दिखाई दे। तो इसी के साथ अभी के लिए इतना ही। तो चलिए न्यूज़पेपर की न्यूज़ देख लेते हैं और इस रिज़ल्ट से संबंधित कि क्या असर पड़ा है यूपी टेट के रिजल्ट पर। तो हम बात कर रहे थे रिजल्ट की और प्राथमिक स्तर की जो परीक्षा है उसमें सत्तर फीसदी अभ्यर्थी फेल हैं। जितने अभ्यर्थी पास हैं तो प्राथमिक स्तर में सिर्फ उनतीस पॉइंट चौहत्तर प्रतिशत ही उत्तीर्ण हो चुके हैं और ग्यारह पॉइंट छियालीस उच्च प्राथमिक स्तर पर अभ्यर्थी सफल हो हो सके हैं। तो बहुत ही कम प्रतिशत में ये रिजल्ट रहा है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश ने गुरुवार देर शाम दोनों परिणाम एक साथ घोषित कर दिए और अभ्यर्थी शुक्रवार अपराह्न से वेबसाइट पर रिजल्ट देख सकते हैं। शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन प्रदेश के उन्नीस सौ छियासी केंद्रों पर 8 जनवरी को हुआ था। काफ़ी सारे बच्चों ने इसमें भाग लिया था, लेकिन जो पास हुए हैं उनकी संख्या बहुत ही कम रही है। तो आप रिजल्ट दोपहर के बाद चेक कर सकते हैं। जैसे ही रिजल्ट अपलोड किया जाएगा वेबसाइट पर U P D L Ed dot nic dot in पर, तो आपको बता दिया जाएगा, उसकी इन्फॉर्मेशन आपको दे दी जाएगी। तो चैनल के साथ बने रहें। यूपी टेट से संबंधित, सुपर टेट से संबंधित, सी टेट से संबंधित कोई भी जानकारी होगी वो आप तक पहुंचती रहेगी। अभी के लिए इतना ही। Bye bye, take care and thanks for watching.